हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया हिंदी का पेपर के यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये पेपर आपके 2024 में होने वाले बोर्ड के एग्ज़ाम में यही पेपर आने वाला है। आप सभी का जो बोर्ड का एग्ज़ाम है 22 फरवरी को, ठीक है, 22 फरवरी को हिंदी का पहला पेपर होगा, जिसमें आप सभी का यही पेपर सेम टू सेम आने वाला है। तो इस पेपर का संपूर्ण तैयारी करके आप बोर्ड के एग्ज़ाम में जरूर जाइएगा। यहाँ पे आपको हिंदी का संपूर्ण हल बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपका जो बोर्ड का एग्ज़ाम होगा, प्रत्येक सब्जेक्ट जो होगा, आपका जो पूर्णांक रहता है कितने नंबर का रहता है, सत्तर नंबर का रहेगा, ठीक है। आपको हिंदी का पेपर हल करने के लिए आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। यहाँ पे इसके इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देशों को आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आपका इसका जो मेन पॉइंट है उसको आपको बता देते हैं। देखिए, इसमें जो पंद्रह मिनट रहेगा, आपको पेपर को जो प्रश्न पत्र रहता है उसको पढ़ने के लिए समय दिया जाएगा। इसमें दो खंड हो गए और ब अ में जो होगा बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, जिसे ओ एम आर सीट पे आपको हल करना रहेगा। इसके अलावा देखिए, जो खंड अ में जो बीस बहुविकल्पी प्रश्न है उसका प्रत्येक जो एक एक नंबर का रहेगा। इसके अलावा जो एम आर सीट पर कभी भी आपको वाइटनर, काट पीट, इरेजर का प्रयोग नहीं करना रहेगा, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न को उसके सम्मुख अंक निर्धारित किए गए हैं, तो इसका निर्देश को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। चलिए हम सीधे प्रश्न को हल करते हैं ना। देखिए यहाँ पे जो आपको प्रश्न है बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, जो पूर्णांक रहेगा बीस नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए पहला नंबर का जो सवाल है, ठीक है, आप इसके निर्देशों को अभी समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ से हम प्रश्न स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो पहला नंबर का प्रश्न है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। इस प्रश्न को एकदम एक जगह लिख लीजिए और इन प्रश्नों को दो तीन बार जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यही प्रश्न आने वाला है। देखिए बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा। भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग या शुक्लोत्तर युग। तो आप याद रखिएगा जो बाबू गुलाब राय हैं वो द्विवेदी युग के लेखक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर, दूसरा नंबर का सवाल देखिए, चिंतामणि किस विधा की रचना है, ठीक है। ऑप्शन है जो चिंतामणि है, एक निबंध है, कविता है, नाटक है या कहानी है, ठीक है। तो चिंतामणि किस विधा की रचना है, तो चिंतामणि एक निबंध है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगला देखिए तीसरा नंबर का सवाल, गबन किसकी रचना है, मुंशी प्रेमचंद्र की, जयशंकर प्रसाद की, निराला की या हरिकृष्ण प्रेमी की। तो गबन किसकी रचना है फ्रेंड्स, तो आप सभी को याद हो गया होगा अभी तक कि गबन आपका मुंशी प्रेमचंद्र की रचना है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा।
अगला देखिए चौथा नंबर का सवाल, शुक्ल युग की समय अवधि है, यानी शुक्ल युग की समय अवधि कब है, मतलब कब माना जाता है? उन्नीस सौ छत्तीस से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस तक, उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक, या उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ अट्ठारह तक, या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो शुक्ल युग की जो समय अवधि मानी जाती है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक मानी जाती है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला पांचवा नंबर का सवाल देखिए, नीर का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? ऑप्शन है ये जीवनी है, आत्मकथा है, साक्षात्कार, भेंट वार्ता है, रेखा चित्र है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो रेखा नीर का निर्माण फिर किस विधा की रचना है, तो ये एक आत्मकथा है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, छठवां नंबर देखिए, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? आपको बताना है कि जो प्रिय प्रवास है किस युग की रचना है। चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए ऑप्शन है द्विवेदी युग, भारतेंदु युग या प्रगतिवादी युग या छायावादी युग। इसको याद रखिएगा, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा, द्विवेदी युग। सातवां नंबर का सवाल देखिए, मधुशाला किसकी रचना है? ऑप्शन है रामधारी सिंह दिनकर की है, हरिऔध, हरिवंश राय बच्चन या सुमित्रानंद पंत। तो जो मधुशाला, देखिए यहाँ पे मधुशाला किसकी रचना है? तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला सवाल आठवां नंबर देखिए, भारत भारती किसकी रचना है? ऑप्शन है सियाराम शरण गुप्त की है, मैथिली शरण गुप्त की है, जयशंकर प्रसाद की है या महादेवी वर्मा की है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो भारत भारती है किसकी रचना है? तो भारती, भारत भारती ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला नौवां नंबर का सवाल देखिए, आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है? ठीक है, सन अठारह सौ तिरालीस से लेकर अब तक माना जाता है, या सोलह सौ तिरालीस से लेकर अठारह सौ तिरालीस तक, या उन्नीस सौ अट्ठारह से उन्नीस सौ छत्तीस के बीच, या उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तिरालीस। देखिए आधुनिक काल जो है कब से कब तक है? तो अठारह सौ तिरालीस से लेके अब तक का जो समय है आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए दसवां नंबर का सवाल आप, कि मतिराम किस युग के कवि है? ऑप्शन है आधुनिक काल के, आदिकाल के, भक्ति काल के या रीति काल के। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मतिराम है ना, तो मति मतिराम किस युग के कवि हैं? तो मतिराम जो है रीति काल के कवि है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही ऑप्शन होगा। ग्यारहवां देखिए, हास्य रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन है शोक होगा, रति होगा, हास्य होगा या निर्वेद होगा। हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? हास्य है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, हास्य से हास्य याद रख सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा।
बारहवां नंबर का देखिए कि सोहत ओढ़े पीत पात, श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आता प्रयोग प्रकाश, उपयुक्त में से कौन सा अलंकार है? ठीक है, ऑप्शन है उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार या इसमें से श्लेष अलंकार। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब मनो मानो जनु जानो शब्द आने लगता है वाक्य में तो वो आपका एक उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, इससे आप पहचान कर सकते हो। उत्प्रेक्षा अलंकार का पहचान है कि सब वाक्य में मनो देगा, मानो देगा, ठीक है, मनो मानो जनु जानो देता है, जनु देगा शब्द देगा, जानो दे देगा। तो देखिए इसमें मनो है ना, इससे आप पहचान कर सकते हैं कि उत्प्रेक्षा अलंकार है। तेरहवां नंबर का सवाल देखिए, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? ऑप्शन है तीन होगा, दो, चार, पाँच। ठीक है, यहाँ पे रोला का है या सोरठा का है, उसमें टोटल कितने चरण होते हैं? तो चार चरण होते हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा आपका। चौदह नंबर का सवाल देखिए, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? देखिए आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा अक्षर या कौन सा शब्द जुड़ा होता है वही उपसर्ग कहलाता है ना। तो आकर्षण में देखिए क्या जुड़ा है आपका, आ जुड़ा है ना, आकर्षण आ जुड़ा है, तो इसका उपसर्ग क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा, आ। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, पंद्रहवा, कि प्रत्यय के कितने भेद हैं? तो प्रत्यय के आप सभी को पता है कि दो भेद है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देखिए यहाँ पे सोलहवां नंबर, पीताम्बर में कौन सा समास है? ठीक है, देखिए पीताम्बर का मतलब होता है पीला है अंबर जिसका, तो पीताम्बर में कौन सा समास है? ऑप्शन कर्मधारय होगा, द्वंद्व होगा, बहुव्रीहि होगा या तत्पुरुष होगा। तो यहाँ पे कौन सा सही होगा, बहुव्रीहि। पीताम्बर में कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास, इसे याद रखिएगा। ठीक है, आंसू का तत्सम क्या होगा? चलिए अभी इसको ऑप्शन को देखते हैं कि आंसू का तत्सम का ऑप्शन क्या दिया है। ठीक है, ऑप्शन है अश्रु होगा, अंशु होगा, रोना होगा या आँख होगा। तो आंसू का तत्सम आप सभी को याद हो गया होगा, आंसू का तत्सम क्या होता है, अश्रु होता है। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। अब देखिए यहाँ पे यण संधि का सूत्र है, आपको यण संधि का सूत्र बताना है। तो देखिए यहाँ पे अदुरु या अक सर्वे दीर्घ दिया है, इकोड़ यची दिया है, वृद्धि रेची दिया है ना। तो यहाँ पे पूछा है यण संधि का सूत्र, तो यण संधि का सूत्र होता है इको यणची। देखिए इसको याद कैसे करें, देखिए यण दिया है इसमें ना, तो यहाँ पे शब्द में देखिए यण दिया है और किसी ऑप्शन में देखेंगे तो यण नहीं दिया है, तो इसमें सूत्र क्या हो जाएगा, यण संधि का इको यणची होगा। उन्नीस नंबर का देखिए, फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति बताना है। तो फलस्य शब्द का वचन और विभक्ति देखिए, इसमें षष्ठी विभक्ति होता है एक वचन होता है, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। बीसवां नंबर देखिए, अपठत धातु का वचन एवं पुरुष बताना है। ऑप्शन है द्विवचन, द्वि द्विवचन प्रथम पुरुष है, प्रथम पुरुष एक वचन, उत्तम पुरुष बहुवचन, मध्यम पुरुष द्विवचन। देखिए इस प्रकार से भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है संस्कृत से ना। तो अपठत धातु का वचन एवं पुरुष क्या है, तो प्रथम पुरुष है एक वचन है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए आपका वर्णनात्मक प्रश्न स्टार्ट होता है जो पचास नंबर का रहेगा, खंड ब है, ठीक है। अब देखिए इसको आपको पढ़ के जाना है, इसको एक जगह लिख लीजिए, इसके संदर्भ को, इसकी व्याख्या आप जरूर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। देखिए आप क्या निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए, कितने नंबर का है, छः छः नंबर का है, ठीक है। अब देखिए यहाँ ध्यान दीजिए, अब इस वाक्य को पढ़ना रहता है यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा आप ध्यान से, और पढ़ने के बाद देखिए इसको जब ध्यान से पढ़ेंगे तो इसको पढ़ते ही आपको मिलेगा यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोग में ही मित्रता होती है। किस चैप्टर का है आपका, मित्रता चैप्टर का है। यहाँ पे देखिए आपको संदर्भ लिखना रहेगा, इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी प्रस्तुत गद्यांश हमारे पाठ्यपुस्तक हिंदी के मित्रता नामक चैप्टर से लिया, मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। ऐसे करके आपको लिखना रहेगा, ये आपको गद्यांश लिखना रहेगा। इसके बाद गद्यांश रेखांकित अंश की व्याख्या, मतलब रेखांकित अंश की व्याख्या का मतलब होता है जो यहाँ पे अंडरलाइन इस तरह किया गया है, तो देखिए अंडरलाइन यहाँ तक किया गया है ना, तो इस पूरे के आपको क्या करना रहेगा, व्याख्या करना रहेगा, ठीक है। इसका व्याख्या मतलब इसी शब्दों को थोड़ा सा अपने शब्दों में लिखना रहता है ना, तो इसका व्याख्या हो जाएगा। अब तीसरा नंबर का देखिए कैसे सवाल पूछता है आपको बोर्ड के एग्जाम में। लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं, इसको आपको अपने शब्दों में इसका लिखना रहेगा आंसर। तो तीन प्रश्न देगा और टोटली कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का प्रश्न है, ठीक है। हर साल बोर्ड के एग्जाम में यही सब पूछता है, आप इनको तैयार करके आप जरूर जाइएगा। यहाँ पे देखिए अथवा में दिया है, तो देखिए अथवा वाला भी तैयार करके जाएगा, इन दोनों में से कोई एक बोर्ड के एग्जाम में आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे वाक्य को आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है, जैसे आपको ऊपर बताया उसी तरह इसका संदर्भ लिखिएगा। लिखने के बाद गद्यांश के रेखांकित अंश का भाव स्पष्ट करना है आपको ना, यानी कि जो रेखांकित आपका है, देखिए कहाँ से रेखांकित किया गया, यहाँ से रेखांकित किया गया ना, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक आपको रेखांकित जितने भी शब्द हैं उनका आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना है। फिर इसके बाद देखिए ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है, इसका क्या करना है, अपने शब्दों में इसका आंसर देना है। टोटल छः नंबर तो दो देखिए अथवा में दो बताए हैं तो दोनों में से कोई एक ही बोर्ड के एग्जाम में आपको करना है। अब अगला प्रश्न देखते हैं दूसरा नंबर का। अब पद्यांश से संबंधित प्रश्न रहेंगे आपके, ठीक है, जो छः नंबर का रहेगा, इसमें भी आपको संदर्भ लिखना है, व्याख्या करना है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे प्रश्न को देखिए, चरण कमल बंदो हरिराई, ठीक है, यहाँ पे चरण कमल बंदो हरिराई है। देखिए चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंग गिरी लहो, अंधे को सब कुछ दर्शाई। तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, पद्यांश जो दिया इसका संदर्भ लिखना है, जैसे आपको बताएं संदर्भ लिखने के लिए उसी प्रकार से लिखना है। फिर रेखांकित देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये है, आपको इसका क्या करना है, रेखांकित अंश की आपको क्या करना है, अपने शब्दों में व्याख्या करना है। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, आपको अलंकार भी बताना है, ठीक है, जो ऊपर लिखा गया उसमें अलंकार भी आपको बताना है। ये टोटल छः नंबर का। अब फिर इसके बाद अथवा है, देखिए अथवा में क्या है आपका, देखिए सुनी सुंदर वैन सुधा रस पसाने सियानी है जन की जानी भली, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आपको पढ़ना है। इसके बाद इसको क्या करना है, संदर्भ लिखना है, फिर इसकी व्याख्या करना है। फिर अनुराग तड़ाग तथा मनु मंजूर कंज कली में कौन सा अलंकार है, आपको साथ में अलंकार भी बताना है। तो अथवा में दो जो बताएं दोनों तैयार करके आप जाइएगा, इसमें से एक बोर्ड के एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये छः नंबर का प्रश्न था। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का देखिए यहाँ पे सवाल क्या है आपका। अब यहाँ पे संस्कृत के गद्यांश दिए हैं, इस संस्कृत के गद्यांश को क्या करना है, संदर्भ लिखना है और इसका हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए आपको क्या है, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृत संस्कृत, यहाँ से लेके यहाँ तक इसको पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका संस्कृत में आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है। लिखने के बाद इसका क्या करना है, हिंदी में अनुवाद करना है अपने शब्दों में, ठीक है। यह टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का। अथवा में देखिए इसको भी तैयार कर लीजिएगा और साथ में जो नीचे बताने वाले हैं इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। इन दोनों में से ही आपके बोर्ड के एग्जाम में मिलने वाले हैं प्रश्न, ठीक है। देखिए मानव जीवनस्य संस्करण संस्कृत, यहाँ से लेके और यहाँ तक इसको आपको क्या करना है, पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, संस्कृत में अनुवाद करना है और हिंदी में इसकी व्याख्या करना है। समझ में आ गया ना। अब यहाँ से देखिए चौथा नंबर का प्रश्न स्टार्ट होता है, जहाँ पे संस्कृत के क्या दिया है, पद्यांश दिया है। अब इस पद्यांश का भी आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है, संदर्भ के साथ में हिंदी में इसका अनुवाद करना है। टोटल ये भी पाँच नंबर का रहेगा। आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। देखिए यहाँ पे अथवा में दिया है, ठीक है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत। यहाँ से लेके यहाँ तक क्या करना है, पढ़ना है, इसका संदर्भ लिखना है। संदर्भ लिखने के बाद आपको क्या करना है, हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। जितने प्रश्न बता रहे हैं आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए, इसी में से बोर्ड के एग्जाम में आ रहा है, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न पाँचवा नंबर का क्या है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, तीन नंबर का। अब देखिए यहाँ सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिए। देखिए ये सभी प्रश्न यहाँ पे जो दिया है, क दिया है, ख ग घ, और यहाँ पे देखिए इतने सभी प्रश्न दिए, इसमें से आपको सिर्फ केवल व केवल एक ही प्रश्न करना है, जो आपके जिला में पढ़ाया जा रहा होगा उसी में से आपको एक करना है, ठीक है। देखिए जितने भी दोस्त होंगे उस फ्रेंड्स हैं उनके स्कूल में आपको ये खंडकाव्य पढ़ाया जाता है। जो खंडकाव्य पढ़ाया जाता है उसी में से आपको करना है। जैसे क है, जितने भी गाजीपुर के ज़िले के स्टूडेंट होंगे उन सभी के स्कूलों में आपको कौन सा खंडकाव्य पढ़ाया जाता है, तो मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है। इन दोनों में से किसी एक को ही आपको अपने एग्जाम में करना है, ठीक है। और टोटल कितने नंबर का रहेगा, तीन नंबर का रहेगा। जैसे मुक्ति मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण कीजिए, ठीक है। मुक्तिदूत खंडकाव्य के चतुर्थ सर्ग कथानक अपने शब्दों में लिखिए। तो इसमें से इन दोनों में से भी एक का करना है। और ये जितने भी प्रश्न हैं आपको छोड़ देना रहेगा। जिस जिला में जो पढ़ाया जा, जा रहा होगा खंडकाव्य वही आपको हल करना है। इसमें इस पॉइंट को ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए देखिए अब छठवां नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का। तो आपको तीन दिया है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इन तीनों में से किसी एक का आंसर आपको लिखना है। आपको हर साल आपको इन्हीं में से देता है बोर्ड के एग्जाम में ना, ये जो तीनों है इन्हीं में से एक जरूर आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा जीवन परिचय लिखने के लिए, ठीक है। अगला देखिए छठवां नंबर का क्या है, खा वाला। दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय अपने शब्दों में लिखना रहेगा, उनका जीवन परिचय लिखना है, पाँच नंबर का रहेगा। देखिए गोस्वामी तुलसीदास है, सुमित्रानंद पंत है, ठीक है। चलिए एक और जीवन परिचय देख लेते हैं, इन्हीं में से लिखना रहेगा, आपको देगा उसमें से एक का ही जीवन परिचय लिखना है। और यही हर साल बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होता है, जो यहाँ पर लिया दिखाया गया आपको जीवन परिचय उसी में से हर साल देता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ महाकवि सूरदास, इसका मतलब तीन आपको कवि का नाम देगा, उन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। देखिए सातवां नंबर का, अपनी पठित पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो एक श्लोक लिखना रहेगा जो दो नंबर का रहेगा, ये हर साल बोर्ड के एग्जाम में देता ही देता है। आठवां नंबर का सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर आपको क्या करना है, संस्कृत में देना है, जो चार नंबर का रहेगा। कितने नंबर का, टोटल चार नंबर का। तो देखिए आपको इसमें से कितने प्रश्न करने हैं, दो प्रश्न करने हैं। यहाँ पे चार प्रश्न है, इसका संस्कृत में ही आंसर देना है। जैसे भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो इसका आंसर भी आपको संस्कृत में ही देना है। पुरुराज का आसित, इसका आंसर संस्कृत में। तो यहाँ पे चार दिया है, चार में से केवल केवल दो करना है, जो दो प्रश्न आ रहा होगा वही आपको बोर्ड के एग्जाम में करना है। आप यहाँ पे देख लीजिए नौ नंबर का सवाल, निम्नलिखित में से किसी एक का विषय पर निबंध लिखना है, ठीक है, ये नौ नंबर का रहेगा। पर्यावरण संरक्षण के उपाय, आतंकवाद का निवारण, यहाँ पे चार दिया है, चारों को पढ़ लीजिए, इसमें से किसी एक को ही आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा, ठीक है। अब देखिए ये सभी जितने भी प्रश्न थे, जितने भी प्रश्न आने वाले हैं, ये आप सभी को बता दिए हैं। फ्रेंड्स, आप बोर्ड के एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप जितने भी यूपी बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जारी किया गया उस मॉडल पेपर को आप एक, दो, तीन, चार जितने बार आप रिवीजन कर सकते हैं उसका पूरा का पूरा रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम इन्हीं मॉडल पेपरों में से देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, सभी मॉडल पेपर आपको बताने वाले हैं, तो आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।